नमस्कार, मैं कशिश, आप देख रहे हैं next nine spiritual. कई बार हम इस बात पर ध्यान नहीं देते कि हम किस दिशा में सर रखकर सो रहे हैं। Vastu shashtra के मुताबिक इसका काफ़ी फ़र्क पड़ता है। आपकी आर्थिक स्थिति भी इस बात पर निर्भर करती है कि आप किस दिशा में सिर कर कर सोते हैं। vastu के अनुसार गलत दिशा में सोने से जीवन में कई तरह की समस्याएं आ सकती हैं। वहीं अगर आप सही दिशा में सर करके सोते हैं तो आपको न सिर्फ अच्छी नींद आती है बल्कि आपको आर्थिक रूप से भी समृद्ध बनाता है। दक्षिण दिशा में सिर करके सोएं। दक्षिण दिशा में सिर्फ आपका सोना आपकी सेहत के लिए अच्छा है। इससे आप कई तरह के मानसिक तनाव समस्याओं से भी दूर रहते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि दक्षिण की तरफ कभी पैर करके ना सोएं। ऐसा माना जाता है कि दक्षिण दिशा की तरफ पैर करके करने से चुंबकीय धारा पैर में प्रवेश करती है और सिर से होती हुई निकलती है। इससे दिमाग में तनाव बढ़ता है और नींद भी नहीं आती। पूर्व दिशा को भी माना जाता है शुभ। सोने के लिए दक्षिण दिशा पूर्व दिशा को शुभ माना जाता है। अगर आप भी पूर्व दिशा में सर करके सोते हैं तो ऐसी मान्यता है कि इससे आपको देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। सूर्य इसी दिशा में उगता है, इसलिए पूर्व दिशा को जीवनदायी माना गया है। इस दिशा में पैर करके कभी ना सोएं। इन लोगों को मिलेगा फ़ायदा। अगर आप घर में अकेले कमाने वाले हैं, नौकरी या व्यवसाय कुछ भी करते हैं, हमेशा पूर्व दिशा में सर करके सोएं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो पूर्व दिशा में सर करके सोना आपके लिए अच्छा होगा। इससे मन एकाग्र रहता है। ये Vastu shashtra वाली जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।